हे दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं BLISS GVS PHARMA के स्टॉक के बारे में। स्टॉक के करंट प्राइस की बात करेंगे तो 71.85 की करंट प्राइस चल रही है और आज दिन में लगभग जो है 0.42 परसेंट ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ भी हमें स्टॉक दिखाई दे चुका है। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो अभी देखिए स्टॉक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर कारोबार करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, क्योंकि सपोर्ट जोन जो है ऑलमोस्ट सेवेंटी से लेके सेवेंटी का ये वाला जो जोन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जोन है, क्योंकि स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल पर आने के बाद में यहीं से सपोर्ट ले लेकर हमें ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस रख के आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके लिए जल्दी स्टॉक में हमें ऊपर के अच्छे लेवल्स अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो ऊपर के साइड में 75 से लेकर 74 का ये वाला जो जोन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जोन है, क्योंकि स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल पर आने के बाद में यहीं से जो है हमें रिजेक्शन इसमें देखने को मिल रहे हैं। अगर से यहाँ से भी ऊपर की ओर ब्रेकआउट हो जाता है, कैंडल इसके ऊपर सस्टेन करके क्लोजिंग दे देती है, तो फर्दर हमें इसमें तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकता है। तो अभी के लिए ये वाला जो जोन रहेगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन रहेगा। तो चलिए चलते हैं हमारे इसका टिकर टेप वेबसाइट पर, वहां से चेक कर लेते हैं इसका score card performance last four year का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो लो देखने को मिल रही है, वैल्यूएशन इसका हाई है, ग्रोथ की बात करेंगे तो लो ग्रोथ है, प्रॉफिटेबिलिटी हाई है जो कि काफ़ी अच्छी बात है, और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है no no red flag show कर रहा है और एंट्री पॉइंट भी यहाँ पे गुड दिखा रहा है। तो स्टॉक जो है अंडर प्राइस्ड भी है और ओवरबॉट जोन में भी नहीं है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ईयर बाय ईयर जो है कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट में हमें गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन एज कंपेयर टू 2021 के हिसाब से 22 में हमें रेवेन्यू में जंप देखने को मिल रहा है, लेकिन प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट। फोरकास्ट डेटा यहाँ पे करंटली अनअवेलेबल दिखा रहा है तो हम इस पॉइंट को स्किप कर लेते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से हमें वॉच लिस्ट में आ जाना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में यहाँ पे ऊपर के साइड में आपको सर्च बॉक्स दिखाई दे रहा होगा। सर्च बॉक्स में आपको कंपनी का नाम सर्च करना है। जैसे यहाँ पे आप स्टॉक का नाम सर्च कर लेंगे, यहाँ पे जो है आपके सामने दिखाई देने लगेगा। अगेन हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। <clears throat> यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे वॉच लिस्ट में सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अगेन हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने शो करने लगेगा। यहाँ पे आप इसका ऑप्शन चेन भी देख सकते हो, चार्ट्स भी देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं से डायरेक्टली देख सकते हो। हमें सिंपली इसका चार्ट देखना है तो हम चार्ट पे टच करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो है चार्ट हमारे सामने दिखाई देने लगेगा। यहाँ से हम बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद यहाँ से हमें स्टॉक को अगर बाय करना रहे तो हम बाय पे टच करेंगे।
बाय पे टच करने के बाद यहाँ पे आपको क्वांटिटी एंटर करना है। मान लीजिए आपको 100 क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे 100 एंटर कर लेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पे आपके पास डिलीवरी और इंट्राडे का भी ऑप्शन दिया है। अगर आप स्टॉक को ओवरनाइट के लिए मतलब एक दिन से ज़्यादा के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी सिलेक्ट करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप इंट्राडे सिलेक्ट कर सकते हो। फिर उसके बाद में यहाँ पे नीचे के साइड में बाय का ऑप्शन दिया है। बाय पे टच करने के बाद आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।